हम जानते कि इंडिया में जो टैक्सिस है वो 30% है और TDS 1% लगता है जब से जो ट्रेडिंग वॉल्ले में बहुत ज़्यादा कम हो चुक है इंडिया में लेकिन सचाई सामने ये आई है कि इंडिया नंबर वन पर है क्रिप्टो इंडस्ट्री में यानि कि इंडिया में जो ए अगर हम यूए की बात करें तो ऐसी कंट्री सो अभी आसपास भी नहीं है चाइना की बात करें तो वो भी बहुत दूर है तो ये सर्वेस सामने आने के साथ साथ हमें एक प्रॉल्म जहल नहीं पड़ सकती है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वालों क्यूंकि वजीर प्रंसिस को बाय किया जा रहे है तो वो कहां भी बढ़ी है तो इस चीज़ को चेक करने के लिए गौर्मेट बहुत सारे स्टिक्ट एक्शन्स लेने वाली है यानि कि हमारे जो एक्शेंजिस जो हम फॉर्ण एक्शेंजिस को यूज करते हैं उनकी उपर एक्शन लिया जा क्रिप्टो एडाप्शन के सासाथ क्रिप्टो रेगुलेशन भी कि क्रिप्टो रेगुलेशन लानी किया है जिस कारण हम बुरे तरीके से फसने वाले हैं जो भी एक्शल में ट्रेड करते हैं क्रिप्टो इसको फॉर्ण एक्सेंजिस की उपर तो यह वीडियो इंपॉर् आपको सबसे पहले मिलने वाली हैं, जैसे कि अब इसके साथ जॉब्स का भी कटडाउन किया गया, तो हर एक अप्डेट आपको सबसे पहले वहीं पे मिलने वाली है, अभी हम बात करेंगे क्रिप्टो एडॉप्शन के बारे में, तो यहाँ पे जो W ब्लॉक्चेन के नाम से एक Twitter handle है, जो X का handle है, तो यहाँ पे chain analysis किया गया है, latest cryptocurrency adoption का, जिसमें report यह सामने आई है, कि इंडिया सबसे उपर है, उसके बार नाइजेरिया है, फिर वेत नामें, यह top 3 पे आते हैं, यह 3 countries, जिनमें सबसे जादा cryptocurrency के adoption है, उसके बाद आता है, United States, तो हम यहाँ पे देख स crypto currency हो, चाहे कोई भी किसी तरह की industry हो, उससे पैसा कमाके economy को strong करना है, और इसमें government भी किसी ना किसी तरीके से साथ भी देती है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, US के बाद फिर Ukraine आता है, Philippines, इंडोनेशिया, पाकिस्तान आता है, यानि कि पाकिस्तान में भी काफी सारी adoption है, फ सबसे पहले कौन था? चाइना था, चाइना था, फिर USA था, लेकिन अभी कौन है? इंडिया, जिस कारण यह बहुत बड़ा issue बनने वाल है, issue in the sense कि government इसको इसकी तहकीकात करने वाली है, इसे के बाद फिर Turkey आता है, Russia, United Kingdom आता है, Argentina, Mexico, यानि कि सारी developing countries आगी, जिसमें Bangladesh भी आ उवराण डिटेल में जान लेते हैं, यहाँ पर ओवरार इंडेक्स रैंकिंग बताएगी है, जो है वन है, तो जिस कारण इंडिया डॉप पर है क्योंकि यह ओवरार रैंकिंग है, सेंट्राइज सर्विसिस में भी नमबर वान पर चल रहा है, रेटेल सेंट्राराइज सर पेंगकाउंट्स फ्रीज हो जाते हैं। लेकि नाइजेरिया के बात करें तो नंबर वन पर है। वेतरम के बात करें तो दूसरे नंबर पर है। इसे के साथ जो बाकी रैंक्स हैं, बाकी कंट्रीस को बहुत जाधा नीची है। लेकिन इंडिया top 5 में आता है, defy value received, इसकी बात करें, इसकी ranking आ नमबर वन, क्योंकि बहुत सारे हमारे जो indians है, उन्होंने defy को यूज करना शुरू कर दिया, even de cabinet taxes को यूज करना शुरू कर दिया, क्योंकि centralize exchanges के उपर भाथ सारी problems आ रही है, problems in the sense की tax इतना ज़्यादा collect किया जाने शुरू कर दिया गया है TDS बहुत ज़्यादा हो चुक है जिस कारण अभी DeFi और Dex दोनों को यूज किया जा रहे है इसी के साथ retail DeFi के बात करें तो ये भी number 1 है तो आप यहाँ पर देख सकते है number 1 पर mostly India ही है तो उपर Nigeria या फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो United States आता है जिसमें centralized services या फिर DeFi value, retail DeFi इनमें दो number पर United States आता है तो आप देख सकते हैं इंडिया सबसी उपर है crypto crisis की adoption में अब मैं आपको जो starting में बता रहा था अगर हम VazirX की बात करें या फिर coin DCX की बात करें, zappay की बात करें, coin switch kubbeir ऐसी काफी सारी हमारे इंडिया के exchanges हैं जिनके उपर बहुत जादा बहुत बड़ा trading volume था लेकिन एक साल से जादा हो चुक है जब से trading volume नीची आया है सबसे बड़ा reason यही है लोगों ने TDS नहीं पे करना कोई भी trader कितना ज़्यादा TDS पे करने के लिए ready नहीं है कि जब भी वो buy करें तब भी 1% देना पड़ेगा जब वो sell करें तब भी 1% क्योंकि इसमें हमारा बहुत बड़ा loss हो जाता है 1% तो TDS मनता है लगबग 10% या फिर उससे ज़्यादा fees भी लग जाती है और लग-लग exchanges के उपर लग-लग fees है और लग-लग दिन पर लग-लग fees रहती है हाला कि कई दिन free trading fee वी वाले दिन भी रहते हैं यानि कि trading fee बिलकुर नहीं लगती लेकिन इसमें हमारा बहुत बड़ा mount चला जाता है तो आप देख सकते हैं हमारी इंडियन exchanges के उपर volume ना होते हुए भी सबसे उपर इंडिया आ रहा है इसका मतलब क्या है सारे के सारे trading volume वो कहां बे जा रहा है वो centralized foreign exchanges के उपर जा रहा है या फिर decentralized exchanges के उपर जा रहा है जिस कारण अभी government का है इसके उपर एक बड़ा action लेने वाली है action in the sense कि हर एक चीज़ को track किया जाएगा decentralized exchange अगर आप यूज़ कर रहे हो तो उसका भी आपको पूरा बताना ही पड़ेगा हर एक जो address है उसको भी track किया जाएगा तो हमने इस चीज़ से बचना है जिस करना आपको मैं वीडियो में स्टार्टिंग में बता रहा था कि हमें बहुत बड़ी problem face करने ही पड़ सकते है यानि कि फालतू में extra TDS देना पड़ेगा profit नहीं भी हो रहा है तो हमसे tax मांगा जाएगा और इस चीज़ के पीछे जो इंडिया भादों के पीछे पढ़ने वाले इंडियन कॉर्मेंट क्योंकि इंडिया के पास अल्रड़ी presidency थी हलाग यह presidency अभी आगे दी जाएगी किसी और country को जो अल्रड़ी अनौस भी कर दिया गया है लेकिन इसमें crypto regulations को लेकर वर्चल एसेट्स की regulations को लेकर इंडिया ही काम कर रहा है तो एक करम legal consultants हैं जो की United Arab Emirates की हैं उन्होंने कहा है कि इंडिया को crypto currencies को legalize करना ही पड़ेगा अगर government taxes collect करना चाहती या फिर data को manage करना चाहती है तो यह बिल्कुर सही बात है अभी तक government ने इसको legal नहीं किया है सीधा taxes लेने शुरू कर दे कि आप जो कमाओगे उसमें से हमारा हिस्सा रहे गई रहेगा चाहिए आप नहीं कमाते हो तब भी हमारा हिस्सा रहेगा रहेगा तो इंडियन government ने बहुत गलत action लिया हुए जिस कारण इंडिया बहुत पिछड रहा है वरना इंडिया हमारा top पे रहता तो यह legalize करने की बात बार-बार करी चारे कि या तो इसको legalize किया जाए या फिर taxes को हटा दिया जाए जो सबसे बुरी चीज़ है इंडिया में जिस कारण बहुत से जो actual traders है वो इंडिया से move on होके कई और कंट्री से में जा चुके जैसके Singapore या फिर United Arab Emirates है तो इस news को लेकर हम जादर detail में नहीं जाएंगे लेकिन आपको यही बताना चाहता हूँ कि अभी government को काफी सारे जो innovators है या फिर जो entrepreneurs है जिन्होंने crypto projects अपने खुद के नए शुरू की है या फिर जो central banks है सारी countries के वो हमारी Indian government को कुछ ना कुछ किसी ने किसी तरीके से suggestions देने वाले कि taxes को कम किया जाए और जो legal framework है उसको थोड़ा friendly बनाया जाए ताकि सभी सही त इतना ही जिसमें हमने यह देखा कि India टॉप कर रहा है crypto adoption में आपके आगे मानने इसके बारे में एक बार नीचे कमेंट करके ज़रूर था है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है प्लीज लाइक और शिर दिस वीडियो क्योंकि बहुत अच्छी बात है कि हमारा India सब से आगे चल रहें crypto adoption में और इसी के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइबर लीजिए वाल्फ ट्वेट को ताके आप तक आने वाली वीडियो स्कुन नोटिफिकेशन्स हमेशा पॉइंच रहें यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद